नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं। दोस्तों अभी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये दोस्तों हम लोगों ने अपने घर के आंगन में ही लगभग आधा एकड़ में बैगन की खेती किया हुआ है। तो उसी के आधार पर दोस्तों आप लोगों को बताने का प्रयास करेंगे कि आप जो बैगन की खेती करते हैं तो उसे अच्छे तरीके से कैसे करें और बरसात के दिनों में आप यदि लगाते ही हो तो आपको जो कतार से कतार की दूरी है वो कितनी रखनी चाहिए और पौध से जो पौध की दूरी है वो कितनी रखनी चाहिए। तो अभी देख सकते हैं दोस्तों, ये लगभग हम लोगों ने जून के माह में लगाया था, इसी इसी साल जून के माह में लगाया था और अभी इसमें फूल और फल लगना चालू हो गया है। लगभग सभी पौधों में फूल और फल लग चुके हैं, इक्का दुक्का जो फूल और फल है वो लग चुके हैं। बाकी दोस्तों चलिए आपको बताते हैं कि आपको जब बैगन की खेती करते हैं तो दोस्तों आपको जो कतार से कतार की दूरी है वो दो से ढाई फीट रखना चाहिए। देख सकते हैं ये दोस्तों दो से ढाई फीट का जो कतार है उसकी दूरी रखना चाहिए। और पौध से पौध की दूरी की बात करें दोस्तों तो आपको एक से डेढ़ फीट रखना चाहिए। इतने में दोस्तों बैगन की जो पौधा होता है वो अच्छा तरीका से ग्रो कर लेता है। बाकी दोस्तों आप यदि कतार से कतार की दूरी रखते हैं तो उसे थोड़ा ढलान बना देना चाहिए नाली के रूप में, जिससे जो बरसात के दिन में पानी उसमें एकत्रित ना हो और पौधे को कोई नुकसान ना पहुंचाए। दोस्तों अभी देख सकते हैं ये एक फल लगा हुआ है, ऐसे ही अनेक फल लगे हुए हैं दोस्तों। और कहीं कहीं पर खरपतवार ज़्यादा हो गया है तो वहाँ पर निंदाई गोड़ाई का जो काम है वो चल रहा है। और निंदाई गोड़ाई दोस्तों हमें हम हमेशा अपने खेतों में करना चाहिए बैगन की खेती में, इससे जो पौधे का ग्रोथ है वो अच्छे तरीके से होता रहता है। बाकी देख सकते हैं जो पौधे का भी हाइट है लगभग दो ही दो से ढाई फीट है, उतना ज़्यादा नहीं है। और इनसी कली कंसी निकला है वो बहुत ही ज़्यादा है। एक पौधे में दोस्तों लगभग दस से बारह कंसी निकले हुए हैं और सभी कंसी में दोस्तों फूल लगा हुआ है। बाकी दोस्तों ये अधिक पानी के कारण, अधिक पानी पा जाने के कारण उतना खास ग्रो नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों फ्यूचर में ये बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो होगा और समय-समय पर धूप निकलता रहता है तो ये बैगन के लिए अच्छा होता है। तो देख सकते हैं आपको नाली रूप रखना चाहिए अपनी जो कतार बनाते हैं उसको, ताकि जो पानी का ढलान होता है वो नीचे उतर कर वहाँ से एकदम सूखा हो जाए। तो दोस्तों ये थी कुछ बैगन की खेती के बारे में एक छोटा सा जानकारी। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो आ, वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो देख सकते हैं अभी जो बैगन की खेती है वो लगभग अच्छे तरीके से हो रहा है। तो आप भी इसी तरह से बैगन की खेती करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। बाकी दोस्तों मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो ये एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन है, आप यदि जो बैगन की खेती है उनके बारे में संपूर्ण जानकारी चाहते हैं, जैसे बैगन की नर्सरी कब तैयार करें, जो बैगन का पौधा है नर्सरी उसको खेतों में रोपाई कब करें, और जो बैगन के पौधे उसमें कीट प्रकोप, किन किन कीटों का प्रकोप होता है, इन सभी के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों तो कमेंट ज़रूर करिए। इसके इसके विषय में दोस्तों आपको जो संपूर्ण जानकारी है आपके साथ इस चैनल के माध्यम से शेयर किया जाएगा।
तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। और अभी देख सकते हैं जो बैगन की खेती है बहुत अच्छे तरीके से हवाएं चल रही है दोस्तों, तो वो हिल डोल रही है और बाकी सभी पौधों में फूलों की संख्या बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। ये दोस्तों गुलाबी रंग का भाटा है और बाकी तो दो तीन क्वालिटी की बैगन आता है, एक ब्लैक और एक वाइट। तो ये दोस्तों गुलाबी कलर का है और इसका जो प्रोडक्शन है वो दूसरे बैगन की अपेक्षा बहुत अच्छे तरीक़ा से रहता है या ज़्यादा रहता है।